हाई दोस्तों आई टेक नाप सभी लोगों का स्वागत है देखो भाई स्मार्टपोन में नई नई टिप्स और ट्रिक्स तो आती रहती है बट फिर भी कुछ ऐसी सिंपल वाले ट्रिक्स होती है जिसे लोग ट्राइ नहीं करते या फिर लोगों को उसके बारे में पता नहीं है बट आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ सिंपल और कारगर ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिसे आप अभी ट्राइ कर सकते हैं उसका फाइदा ले सकते हैं फूर एक्जाम्पल के कैसे आपको 1GB प्री इंटरेट डेटा मिलेगा कैसे आप किसी भी वाइपाई का पासवर जान सकते हैं वगरा वगरा वो सारी चीजे मुलाब इस वीडियो में होने वाली है तो वीडियो को पुरा देखेगा तो चले यहाँ पर मैं आपका टाइम पास ने करता हूँ फड़ा फड़ा से वीडियो स्टार्ट करते हैं मेरा मुर्पान और आप देख रहे हैं आईटेक तो वाई सबसे पहले जो ट्रीक है इसमें आपको 1GB प्री इंटरनेट डेटा मिल सकता है अब इसके लिए आपको करना क्या है कुछ नहीं बस आपका डेटा कतम हो जाए तो आपको डायल करना है 121249 बस आप इसे डायल करें डायल करने के बाद आपको कुछ इस तरह का मलब सुनाई देगा इसके बाद सिंपल है बस आपको एक नंबर दबाना है और आपको 1GB प्री इंटरनेट डेटा मिल जाएगा वैसे मैंने ले लिया है अब दुबाला से मैं ले नहीं सकता बट आपका बाकी होगा तो आप ट्राइ करके 1GB डेटा ले सकते हैं अब अगर रुख जाएए यहाँ पर एक दिक्कत है यह benefit सिर्फ पर सिर्फ वी कार्ड कंपनी वालों के लिए है यानिके अगर आपके पास वी कंपनी का सिम कार्ड है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास एटेल है जियो है तो आप यूज़ नहीं कर सकते हैं बटेंचन मतलो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि बेर दिजल में आपको एटेल और जियो के लिए भी ऐसी कोई नई स्किम वाला नमबर लाके दे दूगा तो आप भी वन जी भी यूज़ कीज़ेगा फिलाल अभी वी कार्ड वाले यूज़ कर रहे हैं वाइ-फाई में जाइए और उस राउटर के नेम पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद यहां पर आपको QR कोड का आईकोन दिखाए देगा ज Kabी आपको आस पर क्लिक करके उस QR कोड के ऊपर देखेंगे तो आपको पासवड मिल जाएगा और और वाई-पाही चांस करके आप किसी भी Wi-Fi का पासपट जान सकते हैं बट सर्थ यह है कि स्मार्टपोन उस Wi-Fi राउटर के साथ एक बर कनेक्ट हुआ हो अब मैं आपको यह कहूँ कि आपका फ्रेंड आपको WhatsApp पर मेसेज करता है और उस मैसेज को तुरंत ही वो डिलीट भी कर देता है अब आपको जानना है कि आपके फ्रेंड ने उस मैसेज में क्या लिखा था आसान सब्दों में कहें कि WhatsApp के डिलीट हुए मैसेज को आप देखना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा अब यहां पर कुछ लोग कहेंगे कर लेंगे कुछ भी बहुत सारी ऐसी आप है जो डिलीट हुए मैसेज को दिखा देती है तो मैं कहूंगा ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है क्यूंकि आपको अब होगा यह कि अगर कोई वंदा आपको WhatsApp पर मैसेज करके डिलीट कर देता है तो आप इसी नोटिफिकेशन हिस्ट्री में जाकर उस मैसेज को देख सकते हैं आप इस वीडियो को देखने वाले जितने भी स्टूडन्ट है या फिर ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं उन्हें दिजीटल सिगनेचर के बारे में तो पताए होगा जब भी हमें किसी ओनलाइन डॉक्यूमेंट्स पर या फिर PDF पर सिगनेचर करनी होती है तो हमारे पास दिजीटल सिगनेचर होनी चाहिए अब अगर आपके पास आपकी डिजीटल सिगनेचर नहीं है तो फिर आपको बन अपनी digital signature बना सकते हैं इसके लिए आपको जाना होगा signwell.com पर यहाँ पर जाने के बाद draw signature पर click करें और click करने के बाद जो भी आपकी signature है वो आपको यहाँ पर draw करनी है जैसे कि अगर आप WhatsApp पर किसी का status देखते हैं और status पर अगर कुछ अच्छा खासा लिखा हुआ है और आप उसे पूरा पढ़ना चाहते हैं तो status पर आप अपनी उंगली रखते हैं ताकि status आगे ना आगे pause हो जाए तो आपको उंगली रखने की ज़रूरत नहीं है भाई आप अपनी तीन फिंगर से जैसे आप टैप करेंगे ना स्क्रीन पर तो status रोख जाएगा तो अब आपको उंगली नहीं रखने है तीन फिंगर से ऐसे टैप कर देना है और अगर आप WhatsApp पर किसी ऐसे बंदे को मैसेज करना चाहते हैं जिसका नंबर आपने WhatsApp पर से नहीं किया है तो simple है आप उसका नंबर किसी को भी मतलब टैक्स में send कर दें और उसी नंबर पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो उपर ही आपको चैट का option दिखाए देगा जहां पर क्लिक करके सीधे उसी नंबर से आप चैट कर सकते हैं तो यह काफी interesting trick है जिसमें आपको नंबर सेव भी न कर दीजीगा तब तक लिए ध्याने केंगा दोस्तों टेक केर बाइ